हेलो फ्रेंड्स, priya'r kitchen में आप सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एक paratha recipe. तो ये जो पराठा है मैंने पनीर से बनाया है, तो इसे आप paneer paratha बोल सकते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड, पराठा किस तरह से फूल रहा है। एक एक पराठा जो है फुटबॉल की तरह फूल रहा है। तो आपका पराठा फूलता नहीं है, फट जाता है, तो टेंशन मत लीजिए। इस वीडियो को एक बार आप ज़रूर देखिएगा, फिर उसके बाद पराठा बनाइए। देखिए आपका पराठा भी फूलेगा और फटेगा नहीं। देख सकते हैं किस तरह से फूल रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखते हैं ये पराठा को हमने कैसे बनाया है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो पनीर का पराठा बनाने के लिए सबसे पहले पनीर लगेगा। तो मैंने यहाँ पे 100 ग्राम पनीर लिया है और उसे हमने अच्छे से हाथ की मदद से मैश कर लिया है। आप चाहे तो ग्रेट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए एक बड़ा साइज़ का आलू लिए थे, उसे हमने बॉईल कर लिया है, उसका आधा हमने ले लिया है और इसे इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। ग्रेट करने से जो है आलू का चंक्स बिल्कुल नहीं रहता है। आप चाहे तो मैशर की मदद से मैश कर सकते हैं। और यहाँ पे देने के लिए देखिए ये एक मीडियम साइज़ का प्याज है जिसे हमने एकदम छोटा छोटा काट लिया है। कुछ धनिया पत्ता है, चार पाँच लहसुन का कलिया है, उसे भी हमने ग्रेट कर लिया है। तो सब कुछ इसमें डाल देंगे आलू और पनीर के ऊपर। और इसमें अभी जो है हम पाउडर मसाला ऐड करेंगे। तो पाउडर मसाला में यहाँ पे देखिए एक चम्मच हम ब्लैक पेपर पाउडर दे रही हूँ, एक चम्मच जो है भुना हुआ जीरा का पाउडर और वन चौथाई चम्मच हमने यहाँ पे लाल मिर्च दे रही हूँ। मैंने यहाँ पे हरी मिर्च को स्किप किया है, इसीलिए लाल मिर्च को दे रही हूँ। आप चाहे तो लाल मिर्च के बदले में जो है हरी मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच हमने दिया है आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर का जो खटासपन है, हल्का सा खटासपन है, ये पराठा में बहुत ही अच्छा टेस्ट लाएगा। आप इसे ज़रूर शामिल कीजिए। और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा अजवाइन था, अजवाइन को हाथ में क्रैश करके हमने दे दिया है। किसी भी पराठा में अजवाइन का टेस्ट भी बहुत ही अच्छा लगता है, इसीलिए अजवाइन को भी ज़रूर शामिल कीजिएगा। और स्वाद अनुसार नमक दे देंगे। देखिए इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। ये जो स्टफिंग है हमारा बन के रेडी हो जाएगा। तो मैं पनीर का पराठा बनाने बनाते समय जो है थोड़ा सा आलू का इस्तेमाल करती हूँ। आप चाहे तो पनीर का पराठा बनाते समय खाली पनीर से भी बना सकते हैं, लेकिन खाली पनीर से करने से क्या होता है, थोड़ा सा पनीर सूखा सूखा होता है, थोड़ा सा बिखर जाता है, इसीलिए मैं थोड़ा सा आलू का इस्तेमाल करती हूँ ताकि स्टफिंग अच्छे से बन जाए। आप लोग देख सकते हैं ये जो है अच्छे से एक जगह में डो के जैसे बन जा रहा है, तो इसीलिए मैं आलू का इस्तेमाल करती हूँ। आप चाहे तो खाली पनीर से भी बना सकते हैं। तो हमारा स्टफिंग रेडी है। और यहाँ पे देखिए हमने आटा पहले से ही लगा लिया था। आटा में थोड़ा सा नमक डाल के नॉर्मल पानी दे के हमने लगा लिया था। तो जैसे रोटी बनाने के लिए थोड़ा सा सॉफ्ट डो लगाते हैं उसी तरह से मैंने आप लोगों के साथ आटा लगाना शेयर नहीं किया है। थोड़ा जैसे नॉर्मल मतलब बनाते हैं ना रोटी बनाने के लिए, तो उसी तरह से तो ये, ये थोड़ा सा लोहिया लेके हमने वहाँ पे देखिए कटोरी जैसे बना लिया था और उसके अंदर स्टफिंग को भर के इस तरह से मुंह को हम बंद कर देंगे।
तो स्टफिंग भरने में आप कंजूसी मत कीजिएगा, जितना अच्छा स्टफिंग देंगे, जितना मतलब ज़्यादा, उतना ही जो है पराठा खाने में टेस्टी बनेगा। तो देख सकते हैं हमने एक को बना लिया है, इसी तरह से मैं और एक को बना लेती हूँ। इसी तरह से कटोरी बनाएंगे और अंदर में स्टफिंग भरेंगे। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल में अगर आप पहली बार आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा। साइड में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। और ज़्यादा अच्छा लगे तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं हमने सभी को बना लिया है। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे बेलना चौकी ले लिया है। थोड़ा सा सूखा आटा को डस्ट करेंगे और उसके ऊपर एक लोइया रखेंगे और इस तरह से हाथों के मदद से दबाते हुए जो है इसे थोड़ा सा फैला लेंगे। जितना आप फैला सकते हैं उतना आप फैला लीजिएगा। ऐसे करने से क्या होता है, इसका अंदर जो स्टफिंग है चारों तरफ से बराबर मात्रा में फैल जाए, नहीं तो क्या होता है एक तरफ ज़्यादा हो जाता है, एक तरफ कम हो जाता है। लेकिन इस तरह से दबा के फैलाने से अच्छे से चारों तरफ से बराबर मात्रा में फैल जाता है। तो इसी तरह से फैलाने के बाद जो है हल्का हाथों से मैं इसे बेल लूँगी। देख सकते हैं आटा का डो जो है नरम रखना चाहिए और हल्का हाथों से इसी तरह से बेलना चाहिए, तभी जो है आपका पराठा फटेगा नहीं। और इधर देखिए हमने जो है पहले से ही तवा को चढ़ा दिया था, तवा गर्म है। अभी इसमें हम पराठा को डाल के एक साइड से सेंक लेंगे। और पराठा को हमने जो है ज़्यादा मोटा या ज़्यादा बड़ा करके हमने बेला नहीं है, मीडियम साइज ही रखा है। ज़्यादा मोटा भी नहीं, ज़्यादा पतला भी नहीं, ज़्यादा बड़ा भी नहीं, ज़्यादा छोटा भी नहीं। तो एक साइड से देखिए साइड में मतलब फ्राई हो गया था, सेकना हो गया था, तो मैंने साइड को चेंज कर दिया था। तो दूसरा साइड से भी सेकना हो गया है। तो अभी इसमें हम रिफाइंड ऑयल से फ्राई कर रही हूँ। तेल डालने के बाद ही देख सकते हैं पराठा जो है अपने आप फूलने लगा है, इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल से फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो घी या बटर से फ्राई कर सकते हैं। तो एक पराठा हमने फ्राई कर लिया है, इसी तरह से सभी पराठा को फ्राई करके निकाल लेंगे। तो आप भी इस तरह से ज़रूर पराठा को घर में बनाइए, आपका पराठा फूलेगा और फटेगा भी नहीं। तो फ्रेंड्स अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। और ये जो पराठा है, ये पराठा ऐसे भी आप खा सकते हैं, चाहे तो आप इसे दही के साथ लीजिए, चाय के साथ, किसी भी सॉस के साथ, ऐसे भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं हमने थोड़ा सा ऊपर से थोड़ा सा बटर रखा है जो देखने में बहुत ही सुंदर है, यम्मी लग रहा है। तो आज का जो पराठा है मैंने दही के साथ लूँगी। तो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगला कोई न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and thank you.